Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे कि chest x ray को रीड करते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। साथ ही आपको बताएंगे कि chest x ray की इमेज क्वालिटी को आप किस तरीके से असेस करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे चैनल पर chest x ray को रीड करने के लिए एक सीरीज़ चालू है जिसमें हमने अभी तक कॉस्टोफ्रेनिक एंगल्स के बारे में, हाइलार सिस्टम्स के बारे में और ट्रेकियल डेविएशन के बारे में आपको अभी तक बताया है और साथ ही आपको बताया कि पीए और एपी व्यू के अंदर किसको प्रेफर किया जाता है chest x ray के अंदर। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने इन वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि chest x ray को जब आप रीड करते हैं तो आपको कौन कौन से इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो दोस्तों, जब आप किसी chest x ray को रीड कर रहे हो तो उसमें सबसे पहली चीज़ आपको चेक करनी है पेशेंट का नाम, डेट और टाइम सही है कि नहीं, पेशेंट का जो यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है, यानी कि जिस पेशेंट का आप x-ray देख रहे हैं वो उस सेम पेशेंट का ही तो x-ray है कि नहीं है, वो आपको चेक करना है। दूसरी चीज़ आपको चेक करनी है, अगर कोई प्रीवियस chest x ray मौजूद है तो आप उन दोनों को कंपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आपको पेशेंट की नेम, डेट, सेक्स और ये सब चीज़ें आपको चेक करनी है कि जब आप जिस पेशेंट का x-ray देख रहे हैं वो फिल्म उसी पेशेंट की है या नहीं है। दूसरी चीज़, जब हम असेस करते हैं उसकी इमेज क्वालिटी को, तो आप एक निमोनिक याद रख सकते हैं, RIPE, RIPE। R for rotation, I for inspiration, P for projection and E for exposure. अब बात करते हैं ये राइप कैसे हमें इमेज क्वालिटी को असेस करने में मदद करता है। दोस्तों, आर मतलब होता है रोटेशन। अगर पेशेंट का chest x ray लेते वक्त अगर पेशेंट रोटेटेड है तो दोस्तों जो x-ray आएगा वो आपको मिसलीड करेगा, यानी कि आपको गलत डायग्नोसिस की तरफ ले जाएगा। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि जब आप chest x ray को रीड कर रहे हैं तो वो जो chest x ray लिया गया है वो किसी भी रोटेशन फॉर्म में नहीं लिया है, मतलब उस केस के अंदर पेशेंट रोटेटेड नहीं होना चाहिए। अब आप कैसे चेक करेंगे कि ये जो chest x ray है ये बिल्कुल एक्यूरेट है, इसमें कोई रोटेशन नहीं है? तो जो मीडियल एस्पेक्ट होता है क्लेविकल का, उसकी और स्पाइनस प्रोसेस की डिस्टेंस ये आपको चेक करनी है। यानी कि हमारे दोनों क्लेविकल का मीडियल एस्पेक्ट और स्पाइनस प्रोसेस के बीच में सेम दूरी होनी चाहिए, यानी मीडियल एस्पेक्ट ऑफ क्लेविकल और स्पाइनस प्रोसेस इक्विडिस्टेंस पोजीशन पर होने चाहिए। अगर ये दोनों की इक्विडिस्टेंस पोजीशन होती है तो आप ये मान सकते हैं कि chest x ray लेते वक्त कोई भी रोटेशन नहीं था पेशेंट का।
क्योंकि दोस्तों अगर पेशेंट रोटेटेड हुआ तो क्या होगा कि आप गलत डायग्नोसिस कर सकते हैं। अगर मान लीजिए पेशेंट chest x ray लेते वक्त लेफ्ट साइड रोटेटेड रहा तो आपको हार्ट का साइज़ एग्जैगरेटेड नज़र आएगा, यानी कि एनलार्ज नज़र आएगा। अगर पेशेंट राइट साइड रोटेटेड है तो उसके लंग्स आपको बड़े हुए नज़र आएंगे। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से रोटेशन हमारे chest x ray को मिसलीड करता है, यानी कि मिस इंटरप्रेट करता है। तो इसलिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो chest x ray लिया गया है उस कंडीशन में पेशेंट बिल्कुल भी रोटेटेड पोजीशन में ना हो। अब बात करते हैं, ये हुई रोटेशन की बात। तो सबसे पहले आप चेक करेंगे कि रोटेशन जो है वो सही है या नहीं। तो इक्वी डिस्टेंस मीडियल एस्पेक्ट जो क्लेविकल है वो इक्वी डिस्टेंस पोजीशन पे होना चाहिए स्पाइनस प्रोसेस के। अब बात करते हैं दूसरा आई, यानी कि इंस्पिरेशन। जब भी chest x ray लिया जाता है तो पेशेंट को ये कहा जाता है कि वो डीप इंस्पिरेशन करे, यानी कि गहरा सांस ले। तो उससे जो हमारा chest के अंदर जो हमारे वाइटल ऑर्गन्स हैं उनका जो एक्यूरेट आपको देखने को मिलता है, यानी कि कॉस्टोफ्रेनिक एंगल्स आपको विजिबल होते हैं अच्छे तरीके से, जो लंग्स की मार्जिन है वो आपको प्रॉपर तरीके से देखने को मिलती है, और आपको एंटीरियर 5 to 6 ribs आपको अच्छे तरीके से देखने को मिलेगी, जो रिब्स की मार्किंग है वो आपको अच्छी तरीके से देखने को मिलेगी। तो दोस्तों अब आपको ये पता करना है कि chest x ray इंस्पिरेशन में लिया गया है या एक्सपिरेशन में लिया गया है, तो वो आप कैसे पता करेंगे? क्योंकि अगर आपने chest x ray अगर इंस्पिरेशन में लिया है तो 5 से 6 रिब्स आपको क्लियरली नज़र आएगी, जो कॉस्टोफ्रेनिक एंगल्स हैं वो अच्छे से विजिबल होंगे। और उसके बाद दोस्तों अगर इनकम्प्लीट इंस्पिरेशन है या एक्सपिरेशन के अंदर अगर पेशेंट का एक्सरे लिया गया है तो आपको 1 to 3 ribs ही नज़र आएंगी और ब्लरी इमेज आपको थोड़ी देखने को मिलेगी। दोस्तों अब बात करते हैं P, RIPE। तो R मतलब रोटेशन, I मतलब इंस्पिरेशन और P मतलब प्रोजेक्शन। तो अब आपको प्रोजेक्शन चेंज करना है, प्रोजेक्शन को चेक करना है कि जो इमेज है वो पोस्टीरियर एंटीरियर इमेज है, PA view है या AP view है, यानी कि एंटीरियर पोस्टीरियर इमेज ली गई है या पोस्टीरियर टू एंटीरियर इमेज ली गई है। दोस्तों हमने ऑलरेडी PA और AP view के डिफरेंस के ऊपर वीडियो बना रखी है, अगर आपने वो हमारी वीडियो इंटरेस्टिंग वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर chest x ray में ये लिखा नहीं गया है, वैसे तो हर chest x ray में लिखा होता है ये PA view है या AP view है, पर अगर किसी chest x ray में नहीं लिखा गया है तो आप ये एज्यूम करेंगे कि वो PA view है, क्योंकि PA view के अंदर क्या होता है कि जो आपका स्कैपुला है उसका प्रोजेक्शन नहीं हो रहा होता है। दोस्तों अब बात करते हैं E यानी कि एक्सपोजर। तो दोस्तों आपको एक्सपोजर चेक करना है। जो हमारा लेफ्ट डायफ्राम है वो हमेशा स्पाइन के ऊपर आएगा, यानी कि जो लेफ्ट डायफ्राम का शेडो है वो हमेशा आपको स्पाइन के ऊपर दिखाई देगा और जो हमारी वर्टिब्रा है वो हमेशा आपको हार्ट के पीछे दिखाई देगी। दोस्तों अगर ये आपको इस तरीके से दिखाई दे रही है तो आप ये मानेंगे कि करेक्ट एक्सपोजर के अंदर chest x ray लिया गया है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से chest x ray को रीड करते वक्त आपको इस राइप फॉर्मूले का ध्यान रखना है, राइप निमोनिक का ध्यान रखना है, रोटेशन, इंस्पिरेशन, प्रोजेक्शन और एक्सपोजर, ये चीज़ आपको चेक करनी है। और दोस्तों इसके बाद अब अपना डायग्नोसिस बनाएं, क्योंकि ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद ये फाइनल होगा कि जो chest x ray लिया गया है वो सही कंडीशन में लिया गया है और chest x ray एक्यूरेट है। अब जिस chest x ray में जो चीज़ आपको नज़र आ रही है उसके बेसिस पे आप अपना डायग्नोसिस बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको chest x ray में जो कॉस्टोफ्रेनिक एंगल्स हैं उनकी ब्लंटिंग नज़र आ रही है तो हो सकता है पेशेंट को प्लूरल एफ्यूज़न हो। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप chest x ray का डायग्नोसिस कर सकते हैं अगर आपने पहले असेस कर लिया है कि जो उसकी इमेज क्वालिटी है वो अच्छी है, यानी वो सही तरीके से ली गई है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको chest x ray लेते वक्त इमेज क्वालिटी कुछ इस तरीके से असेस करनी है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपने हमारी chest x ray series की बाकी वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी जाके हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करें और chest x ray की जो सीरीज़ हमने बनाई हुई है जिसमें हमने कॉस्टोफ्रेनिक एंगल्स, एपी व्यू के बारे में, ट्रेकियल डिवीजन के बारे में, हाइलर सिस्टम के बारे में, प्लूरल एफ्यूजन के बारे में बताया हुआ है। तो वो वीडियो देखकर आप अपनी नॉलेज ज़रूर से ज़रूर बढ़ाएँ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि ये इंटरेस्टिंग फैक्ट सभी लोगों को पता हो। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो अपनी वैल्यूबल फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.